Hello everyone, welcome back to this channel, history बानिखिल आज की वीडियो में इम डिसक्रिस करने वाले हैं पाला डायनिस्टी की बान में जो की एक इंपोर्टेंट डायनिस्टी थी, अरली मेडिवल इंडियन इस्टी की इस डायनिस्टी ने बेंगोल में रूल किया था इस dynasty के बर में हम डिटेल में जाने वाले हैं इस वीडियो में तो अगर आज चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेंगा और वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजेगा चलिए वीडियो शुरू करते हैं So this is little bit about me Now let's come back to the topic Pala dynasty So Pala dynasty एक early medieval history के एक important dynasty थी एक regional dynasty थी जिसने Bengal पे रूल किया इसका nucleus area basically Bengal and Bihar था और इसा आप मान सकते हैं East India वाला एरिया जो आज का है इस dynasty का आपको geography clear होना चाहिए So इसका nucleus area क्या है Bengal and Bihar mostly यह हमें clear होना चाहिए और इस dynasty का time period क्या रहा 8th century से लेकर 12th century थक So इस dynasty ने कब से कब तक रूल किया Bengal पर 8th century से लेकर 12th century थक इसके अलावा एक और चीज़ धियान रखे एक पाला dynasty के जो dynasty थी वो एक regional dynasty थी और जो early medieval history है उसमें हमें एक trend देखने को मिलता है कि regional dynasty का emergence होना शुरू हो गया है regional dynasty जैसे Bengal के अपने dynasty होगी आसाम के अपने dynasty होगी उत्तरपदेश या हिमाचल हर्याणा पंजाब इन सब की अपनी खुद की डाइनस्टी होगी हम देखेंगे इस तरह के ये trend कब हुआ जब गुपता empire जो की एक centralized empire था pan india empire था जिसका पूरे इंडिया पे control था उसका decline हो गया तो गुपता empire के decline के बाद जो की एक centralized empire था उसके decline के बाद एक vacuum create हुआ उस vacuum को fill किया regional dynasties ने कहने का मतलब ये गुपता dynasty पूरे pan india level पर एक dynasty थी जिसने rule किया लेकिन उसके decline के बाद हमें पाला dynasty जिसने rule किया बैंगॉल पे इसके अलावा और जितनी भी डाइनस्टी थी जैसे चंडिला डाइनस्टी जिसने मध्यप्रदेश में rule किया काला चूरी डाइनस्टी जो कि हम देख चुके तेलंगाना में जिसने रूल किया इस तरह की डाइनस्टी जो कि हम cover कर चुके हैं previous वीडियो उसमें अगर आप चाहते हैं उन डाइनस्टी के बारे में जाना तो आप previous वीडियो देख सकते हैं इसके अलावा अगर आप early medieval history के बारे में ओर जाना चाहते हैं तो इसपर भी एक lecture है उपिंदर सिंकी बुक से पूरा कवर किया है उसमें हमने तो वो आप जाकर देख सकते हैं तो अब इस डाइनस्टी के बारे में आपको क्या समझ में क्लियर होना चाहिए पहला कि ये डाइनस्टी बिहार और बेंगॉल में रूल कर रही थी 8th century से लेकर 12th century के बीच में और इसके founder थे Gopala जो की एक local chief थे जो की Bengal में emerge हुए और ये power में आते हैं उस time पर जब Bengal में नार की थी और इनको elect किया गया लोगों के द्वारा इनका कोई ऐसा ancestral link नहीं था king से मतलब इनके घर में सब king नहीं थे क्योंकि हम देखते हैं जितनी भी monarchical state होते हैं वहाँ पे राजा का बेटा ही राजा बनता है लेकिन अगर इनके case में देखा जाए पाला dynasty के case में जो founder थे इसके Gopala उनका कोई link नहीं था उनके ancestor कोई king नहीं थे बलकि उनको elect किया गया था as a king यह बड़ा interesting था चले हम जानते हैं पहले ruler के बारे में इसके यानि के Gopala के बारे में so basically जो की his dynasty के founder है तो यह धिहान रखना है who is the founder of the Gopala dynasty? that is Gopala इनको elect किया गया था throne पे मतलब इनको जो power मिली थी as a king he become king after election people elected him क्योंकि इनमें जो sahas था इनकी capacity इनकी potential को देखकर as a leader चुना गया और इनोंने अपने rule के दर्मियान buddhist को काफी patronage दिया और यह खुद भी buddhist थे और Bengal में इनके time पर buddhism काफी spread होने लगा और buddhism को patronage मिला royal patronage so हम देखेंगे buddhism का जो spread हुआ है यह फिर Tibet area में उसमें काफी बड़ा contribution है पालास का और उसके बाद हम देखेंगे पालास जो गोपाला थे जो की founder थे इस dynasty के उनको succeed करते है धरमपाला 717 CE में अब हम बात कर लेते हैं हमारे next ruler की धरमपाला जिन्होंने succeed किया गोपाला को सो यह गोपाला की successor थे इन्होंने काफी North India का काफी बड़ा part conquer किया हालाकि इनका जो main nucleus area था वो बेंगॉल और बिहारी था जो हम देख चुके हैं इन्होंने इनके time पर एक दरबार held किया गया था कनौच में और वहां भी इन्होंने अपने एक puppet ruler को रखा था जिसका नाम था चरका युद्धा इससे पता चलता है कि इन्होंने काफी बड़े area को conquer किया और जो बाकी kings थे उनको अपने subordinate कर लिया ऐसी एक king थे चक्रा युद्धा जो कि कनौच के king थे जिन्होंने इनको supreme मान लिया as a supreme king माना और खुद को subordinate माना चक्रा युद्धा एक example है इसके अलावा हम देखेंगे बहुत अलग अलग parts पर भी इन्होंने conquer किया जैसे कि North India का बहुत बड़े part को conquer किया Central India के बहुत बड़े part को conquer किया इनी के time पर हम देखेंगे बुद्धीस monasteries बेस्टेब्रेस की गई जैसे कि Vikramashila, Soma Puri और Dantapuri जो कि बड़ी important monasteries रही हैं और यह exam से पूछ ली जाती है इसके founders पूछ ले जाते हैं अब हम बात कर लेते हैं देवपाला देवपाला जो की successor थे धरमपाला के इन्होंने empire को extend किया और claim किया कि इन्होंने पूरे North India से tribute हासिल किया कहने का मतलब यह है कि North India में जितना भी North India की ruler थे वो सब इनके subordinate हो गए और उन्होंने इनको tribute पे किया यह clear होना चाहिए हिमाला से लेकि विंद्याता कि इनका rule था indirect rule था यह clear होना चाहिए direct rule नहीं direct rule में एक king सीधा rule कर रहा होता उस area को लेकिन indirect rule में एक king दूसरे king को rule करने देता है और बदले में tribute लेता है एक आपके सकते gift या tax इस तरह से rule करते थे यह सो देवा पाला का जो direct control था वो बिहार और बिंगॉल में था और जो indirect control था वो इनका पूरे entire North India में था जैसा ही claim करते हैं और यह भी बुद्धिजम के patronage इन्होंने भी बुद्धिजम को patronage दिया इसके बाद हम बात कर लेते हैं मही पाला first की जो की माने जाते है founder of second pala empire क्योंकि इनसे पहले यह जो pala dynasty थी उसका decline होना शुरू हो गया था लेकिन इन्होंने pala dynasty को या pala empire को वापस से revive किया इसलिए इन्हें बोला जाता है founder of second pala empire अगर यह ना होते तो फिर pala empire का decline ही हो जाता इस टाइम पर लेकिन इन्होंने वापस से revive किया हाला कि इसके बाद फिर decline होना शुरू हो गया था इन्ही के टाइम पर हम देखेंगे कि pala जो है वो काफी ancestral kingdoms वापस regain कर लेते हैं जैसे Bengal so basically जो महिपाला first से पहले जितने भी rulers थे जो weak rulers थे उन्होंने काफी अपना area खो दिया था बाकी rulers को लेकिन इन्होंने वापस से वो regain किया और जो एक privilege था glory थी वो वापस से achieve की इसके अलावे इन्होंने north west east Bengal का काफी area conquer किया अपनी territories को extend किया बनारस तक west में अब decline की बात कर लेते हैं पाला empire का decline होना शुरू हो गया था 9th century में लेकिन इसको बीच में 11th century में revive किया था मही पाला 1st ने जो कि हम अभी देख चुके हैं यह रहे मही पाला 1st लेकिन फिर दो बारास से decline शुरू हो गया था और ultimately पाला empire का decline हो जाते 12th century में यह वो empire था जिसके शुरूआत बेंगोल में होई थी 8th century में और इसका decline हो गया ultimately 12th century में और 12th century वो टाइम में यह भी ध्यान रखेंगा जब basically 12th century वो टाइम में जब you know Turkish invasants इंडिया में हो रहे है और Mohammed Gori, Mohammed Ghazni बाकी लोग आ रहे हैं नहीं कि Muslim invasants होना शुरू हो गया है बहुत सारा क्योस का situation है नार्की का situation है यह भी आपको clear होना चाहिए इनके decline के साथ साथ Buddhism का भी decline होना शुरू हो गया था Bengal में इसके अलाब हम देख लेते हैं इनका decline क्यों हुआ तो weak rulers से तो हम देखेंगे महिपाला first से पहले जितने भी rulers से वो weak थे धरमपाला के बाद जितने भी rulers से वो weak थे और महिपाला first से पहले सो कही ना कहीं weak rulers की वजह से decline हुआ महिपाला first के बाद जितने ruler है वो weak थे इसके अलाबा जितने भी इनके neighbor में हम देखेंगे important dynastries आने लगी बहुत powerful dynastries आने लगी जुन्होंने इन्हें challenge किया रास्ट कूटा इन प्रतिहारा उनी में से एक थी रास्ट कूटा इन प्रतिहारा इने काफी बाला kings को defeat किया और ultimately dynasty का decline हो गया इसके अलावा इसके जो जितने भी subordinate kings से आ साम में और इसा में वो सब independent हो गए क्योंकि king weak हो गए देखें जब king weak हो गए तो obviously जितने भी rulers होंगे जो subordinate मानते थे पाला से अपने आपको जो पाला को superior मानते थे और खुद को subordinate मानते थे और कही ना कहीं पाला के गुलाम थे तरह से आपके सकते हैं लेकिन वो अब independent हो गए क्योंकि ने लगा कि अब तो जो ruler है पाला dynasty के वो weak है इस चीज का उन्होंने फायदा उठाया और वो independent हो गए assume किया उन्होंने independence इसके अलावा हम देखेंगे जो पाला dynasty थी उसका रिवाइबल हुआ माई पाला 1st के टाइम पर 10th century में लेकिन वो भी ultimately 12th century में decline होई जाता है इसके अलावा एक और चीज दियान रखना है तीन empires के बीच में जो clash हो रहा था जिस पर एक अलाव separate video में हम बात करेंगे रास्ट कूटा प्रतिहारास और पालास इन तीनों के बीच में जो class था वो भी हम discuss करने वाले हैं जिसका core था कनोच अगर आपको वीडियो पर संद आएगे तो thank you for your you know watching this video and अपना you know video को like जरूर से कर दीजे चानल को subscribe कर दीजे thank you for watching the video